अब देखते हैं प्रोड़क्टॉफ्सां क्या होता है или कि माक्स्ट्टॉप सी इसमिंद रूटक्ट उपयों क्या होता है वैसे प्रोड़क्ट्टॉफ्सम में प्रोडक्टॉफ माक्स्टॉप्ट होता है बुलियन एक्स्प्रेशिन बराने के लिए तो max term बुलियन एक्स्प्रेशिन या product of sum of canonical एक्स्प्रेशिन देखते हैं कैसा होता है इसमें some of the unknown variables in complemented या uncomplimented फॉर में रहते हैं जैसे for example x dash plus y plus z dash और x plus y plus z dash etc तो इसमें जब x की value zero रहते है उसका वो वेरेबल आज़र लेते हैं जो वेरेबल का value zero रहता है उसको max term form में आज़र लेते हैं और जिसका value one रहते है तो complemented form लेते हैं तो जैसे sum of product form में जो output का value one था वही टर्म्स को लेते थे boolean expression बनाने के लिए वैसे product of sum में जो output का value zero है उन टर्म्स को लेंगे max term max term boolean expression बनाने के लिए या फ़र product of sum form of canonical expression बनाने के लिए जैसे for example लेते हैं ये table true table और इसका maximum boolean expression देखते कैसे होगा या product of sum of canonical expression देखते कैसे होगा जैसे ये दिया है तो अभी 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 देखते product terms या फिर max terms इन values के लिए तो इसका product terms होगा x y z sorry product terms में max term वाले form में sum होता है तो x plus y plus z x plus y plus z dash क्योंकि z dash इसले क्योंकि z का value इसमें 1 है x plus y dash plus z x plus y dash plus z dash x dash plus y dash plus z dash तो अभी इसका बुलियन एक्स्प्रेशन देखते होगे सिंस यह प्रोड़क्ट आफ सम फर्म है तो इसमें उन वाल्यूस को लेते जिनका आउटपुट जीरो होता है तो यह तीन वाल्यूस आएंगे तो इस इस बुलियन एक्स्प्रेशन में x plus Y plus z dash into x plus y dash plus z dash into x dash plus y plus z dash वारे चल्म् क्यूंक़ एक्सप्रद्ग दाश नहीं वारेजह li vare Aiक्वा Vallahi ütün इंट्रूओर्डूर्ण होंगे क्योंक् Opening Of Sum Sum हो रहा है और उनका प्रोडक्ट हो रहा है तो इस लिए आए इस सम्मीम में ये टर्म्स इंक्रूदूद baru